दो टीनीजर्स एक दूसरी के पैर में पढ़ते हैं जब लटके की डार्क साइट बाहर निकलती है तो सब कुछ प्रावल्लम आता है वो लटकी के साथ अपसेस्ट हो चुका था हेलो फ्रेंड्स आज के हमारी मूवी वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करना चाता हूँ आप कोई वीडियो अच्छा रखता है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक और कमेंट ज़रूर कर दीजेगा इसी चैनल को बहुत ही सपोर्ट मिलता है अब बीना किसी देरी के explanation स्टार्ट करते है movie स्टार्ट होती है और हमें हमारी main character जिसका नाम है Nicole ये introduce होती है Nicole अपने father, अपनी stepmother और stepbrother के साथ रहती है Nicole के फादर का नाम है स्टीव और इसके stepbrother का नाम है टोबी Nicole जब school जाती है तो उसके फादर notice करते है कि Nicole ने क्या पहना है यह उन्हें पसंद नहीं आया था तो उसे वो टोकते है पर Nicole उनकी बात मानने नहीं वाली Toby यह Steve का step son है यह दोनों एक दूसरे के साथ इंटा यह दोनों एक दूसरे के साथ इतना comfortable नहीं थे पर आज first time Toby Steve को father बुलाता है Steve को भी अच्छा रखता है वो Toby को स्कूल तक रैट दे देता है Nicole स्कूल में अपने friend Margo से मिलती है Margo को थोड़े टाइम में बार में जाना था तो Nicole को भी लेकर आई actual में Margo को एक आदमी पसंद आया है उसे देखने के लिए ही वो गई हुई थी यहाँ पर हम हमारा और एक main character देख सकते है जिसका नामें David Nicole जब David को notice करती है तो उसे वो अच्छा लगता है एक party होने वाली थी तो इस बार में इस party के flyers distribute किये जा रहे थे एक flyer David को भी मिला जब party का दीन आता है तो महारों को इसी party के बारे में Nicole से पूछती है पूछती है क्या उसके साथ चले ही की Nicole को अपनी family के साथ आज एक concert पर जाना पड़ेगा तो इसके लिए उसे मना कर देती है बाद में Nicole फिर से अपने फादर से बात करती है कहती है जिस concert में हम जाने वाले हैं मैं already वो देख चुकी हूँ मुझे फिर से क्यों जाना पड़ेगा फादर कहती है कि तब तुम सिर्फ पास साल की थी तुम्हें कुछ याद भी नहीं होगा Nicole कहती है मुझे सब कुछ चीज़े याद रहती है मैं आपकी तरह पास ब्लॉक नहीं करती है Nicole के फादर ने उसकी मदर को छोड़ दिया था इसके बारे में यहाँ यह बात हो रही थी फादर Nicole को समझाते है कि as a family हम सब लोग जाएंगे मजे करेंगे यह अच्छा दिन होगा फादर effort लेना चाहते है यह Nicole को भी अच्छा लगता है और इसके लिए वो हा कहती है गरपस ट्यू को अपने office से call आया यह उसे पता चला एक project पर उसे और भी काम करना पड़ेगा आज जो concert पर जाने वाले थे यह cancel हो जाता है यह बात आकर जब वो family से कहता है तो सब लोग upset है क्योंकि हमेशा वो अपने काम में ही लगा रहता है Nicole भी इस पर बहुत ही ज़्यादा गुसा हो गई थी तो directly मारको को call लगाती है कहती है आज रात हम party के लिए जाएंगे रात में party में पहुँचे और मारको को जो आदमी पसंद था उसके साथ busy होके यही पर Nicole को डेविड अप्रोच करता है उसे पुछता है कि तुम डांस नहीं करें Nicole कहती है कि तुम ही तो नहीं करें इसके बाद एक दुसरे के साथ डांस करने लगते है चानक से थोड़ी देर में इस party को burn करने के लिए वहाँ पुलिस आ गए पुलिस से भागते भागते यह दोनों rooftop पर आते है Nicole मारको का wait कर रही थी और मारको एक अलग रास्ते से यहाँ से चली गई डेविड फिर निकोल को river के पास एक beautiful से जगा पर लेकर आता है Nicole डेविड के गाड़ी के बारे में बात करती है यह थी है कि गाड़ी तो उन्होंने बनाना बन कर दिया था क्योंकि एक्स्प्लोड करती है डेविड कहता है इसे सही से बनाया नहीं गया इसमें इस गाड़ी का कोई भी fault नहीं है कि ऐसे ही पड़ी हुई थी तो मुझे बुरा लगा निकोल को डेविड की थिंकिंग अच्छी लगती है इसके बाद यह अलग-अलग चीजों के बारे में बात कर रहे थे निकोल कहती है जब मैं नाइन येस की थी तब ही मेरे फादर ने मेरी मदर को छोड़ दिया था मेरी मदर हमेशा बहुत ही डिस्टब रहती थी वो फिर डेविड को उसके पैरेंट्स के बारे में पुछती है डेविड कहता है कि वो ज़रा दूर रहते है पर हमेशा मैं उन्हें कॉल करता रहता हूँ वो एक परफेक्क कपल है उनमें कभी भी किसी सिरियस चीज़ को लेकर फाइट नहीं होती है निकोल फिर डेविड को देखकर अजिब साहसती है तो डेविड उससे पूछता है कि ये क्या था वो गहती है जब मैंने तुमें फर्स टाइम देखा तो मुझे तुम बहुत ही अलग लगे थे एक्चॉल में तुम बहुत ही स्वीट हो डेविड भी गहता है ये तुम बहुत ही प्यूटिफुल हो उससे इतने अच्छी लगी कि उससे लगता है कि कोई भी चीज इतनी सही हो नहीं सकते उसमें कुछ ना कुछ तो गड़बढ होगी है निकोल भी अडमिट करती है ये मुझे में में थोड़े से फ्लॉस है जो तुमें वक्त के साथ पता चलेंगे ये दोनों करीब आ गए और एक दूसरे को किस कर रहे थे डेविड निकोल के साथ इंटिमेट होना चाहता था पर निकोल उसे रोक लेती है वो वेट करना चाहती है कहती है ये ही मेरा फॉल्ट है डेविड कहता है तुमारे इस डिसिजन को मेरे इस पे करता हो और एडमायर भी उसके लिए वेट करेगा निकोल को जल्दी घर जाना था देविड उसकी वाच लेकर इसे हाफ अवर पीछे कर देता है कहता है कि अब तुम्हें टाइम के बारे में वरी करने की कोई भी जरूरत नहीं है जब वो घर पर आई तो लेट हो चुकी थी निकोल की स्टेप मद जिसका नामे लॉरा ये उस पर बहुत ही गुस्सा थी तो कहती है कि मैं तुम्हारे लिए बहुत ही वरीड थी निकोल बहाना बनाती है कि उसका वाच खराब हो गया था यहावर लॉरा निकोल को एक घटिया जीज बुला दिये जब स्टीव को एक बात पता चली तो घर के काम करने की उसे सजा देते है निकोल बता देती है ये लॉरा ने मुझे बहुत ही बुरा बोला था रात में जब स्टीव और लॉरा एक साथ थे तो लॉरा कहती है ये तुमने उसे बहुत ही ज़ादा छूट देखर रखी है अगर वो फिर से ऐसा कुछ करती है तो तुमें उसे स्टीकली कुछ सजा देनी चाहिए स्टीव कहता है तुमने उसे जो कहा ये भी बहुत ही गलत था निकोल और डेविड अब एक दुसरे से रेगुलरली मिलने लग जाते है डेविड कहता है मुझे तुमारी फैमिली से मिलना है ये सुनकर निकोल को भी अच्छा लगा इसके बाद डेविड इंसफ से मिला इनका डॉग भी डेविड को पसंद करता है सबसे वो अच्छे से बात करता है लॉरा को gardening में help चाहिए थे तो ये भी करने के लिए रेडी है सब को डेविट बहुत पसंद आता है इसके बाद स्टीव जब घर पर काम कर रहा था तो वाश्रूम धुन्टे धुन्टे डेविट भी उसके पास आया स्टीव पुछता है इलाइफ किस तरह से चल रही है स्टीव को ये सब बहुत ही अजीब लगा रात में डेविट और निकोल एक रोलर कोस्टर में आते है इस रोलर कोस्टर पे ही डेविट निकोल को प्लीज करता है जब डेविट स्टीव के रूम में था तो स्टीव का क्लॉक भी उसने हाफ अवर पीछे कर दिया था इस लॉरा से कहता है तुम भी मेरे साथ चल सकती हो लॉरा भी आज कल सब कामों से फ्रस्टेटेट थी तो एक हॉलीडे हो जाएगा वो भी इसके लिए माझ जाती है अब घर पर निकोल और उसका प्रदर ये दोनों अकेली ही है रात में निकोल डेविड को क्वाल लगाती है कहत तुम चाहो तो रात में घर पर आ सकते हो डेविड कहता है कि मैं जरा बाहर हूँ तो अभी के अभी नहीं आ सकता चाहिद रात में मैं आप आओ निकोल ने फिर घर के लौक का कॉम्बिनेशन उसे दे दिया डेविड रात में निकोल के पास आकर उसके साथ इंटिमेट हो जाता है इसके बाद नेक्स डे जब निकोल स्कूल में थी तो अपने एक फ्रेंड से बात कर रही थी डेविड उसे पिक अप करने के लिए आया उसे इस बात पर गुसा आ गया और वो निकोल के फ्रेंड को बहुत मारता है निकोल उसे रोकने की कुशिश करती है तो उसे भी वो हट कर देता है वो उसे रुकने के लिए कहती है कहती है यहां से चले जाओ मुझसे बात मत करो घर आकर निकोल ने नोटिस किया कि उसकी आख प्लैक हो चुकी थी इसे ठीक करने के लिए वो लॉरा से हेल्प लेती है लॉरा उसे पूछती है कि हुआ क्या निकोल कहत चाहता है स्कूल के बाद मारगों के यहाँ उसने उसे बुलाया है इस चीज़ को निकोल इग्नोर कर देती है इसके बाद डेवीड ने निकोल के लिए फूल भेज़े जो डाल दिये रात में निकोल अपने रूम में रो रही थे तो लौरा और स्टीव इससे ज़रा परिशा क्या उसी की वज़े से आई थी निकोल गेदी के ऐसा कुछ भी नहीं था स्टीव को लगता है कि निकोल की मदर को उसने छोड़ दिया इसी वज़े से निकोल ये सब चीज़े करती है निकोल गेदी है ऐसा कुछ भी नहीं है मेरे पास मेरी खुद की लाइफ है जिसे मैं ज रात में घर से बहार जाने में भी रिस्टिक कर देता है निकोल जब मारको के घर पर थी तब ही डेविड वहा आया वो उसे sorry कहता है मैंने जो भी किया मैं तुम्हारे लिए care करता हूँ इसी वज़े से किया था मुझे लगा कि वो लटका तुम्हें छेड रहा है अगर तुम्हें किसे ने हट करने की कोशिश की तुम्हें उसे मार डालूँगा मैं तुमसे बहुत ही प्यार करता हूँ हम दोनों को एक दूसरी की care लेनी चाहिए उसे फिर से sorry कहता है इसके बाद निकोल ने उसे माफ कर दिया स्टीव जब घर पर पहुचा तो निकोल और डेविड उसके पूल में थे इस पर वो बहुत ही ज़ादा गुसा हो गया था लॉरा से इसके बारे में बात करता है तो कहती है तुमने ही कहा था क्यों घर के बाहर नहीं जा सकती है डेविड फिर से निकोल की लाइफ में है इस स्टीव को थोड़ा भी अच्छा नहीं लगता उसने फिर डेविड के बारे में इन्विस्टिगेशन करना स्टार्ट किया उसे पता चला कि डेविड एक औरफन है मुवे में डेविड ने निकोल को कहा था कि उसकी फैमिली बहुत ही खुश है यह उसने जोट कहा था यह सब बात स्टीव लॉरा से कहता है कहता है कि कुछ ना कुछ तो डेविड में गड़बड है लॉरा कहती है इसायद उसका बज़पन हैपी नहीं था इसलिए जोट बोल रहा था डेविड जब फॉस्टर केर से निकला तब उसके बाद उसका कोई भी रेकॉर्ड नहीं है एक क्रिमिनल की तरह इसके बाद स्टीव डेविड से बात करता है कहता है मेरे डॉर्टर से तुम दूर रहना वरना अच्छा नहीं होगा डेविड कहता है कि मुझे लगा था कि तुम में कुछ भी दम नहीं है बैए तुम जो कह रहे हो यह नहीं हो सकता जब निकोल को तुमारी जरुरत थे तो तुम उसके लाइफ में नहीं थे मैं हमेशा उसका साथ दोंगा तुम रिलाक्स करो हम practically a family ही है स्टीव इससे और भी ज़्यादा गुस्सा हो गया स्टीव के जाने के बाद डेविड अपने आपको ही जोर जोर से मारने लगता है इसके बाद स्टीव एक लॉयर के पास आया था बचाता है कि डेविड और निकोल एक दूसरे से ना मिले पर इलीगल ही impossible है रात में जब निकोल घर पर आई तो स्टीव से वो बहुत ही गुस्सा है एक्च्वल में डेविड ने उसे कहा कि स्टीव ने मुझे बहुत मारा उसने अपने आपको मारा था और जूट कह दिया था निकोल अपने फादर से कहती है कि मैंने आपके सब रिस्पेक्ट अब खो दी है वो गुस्से गुस्से में ही डेविड के साथ बाहर चली गई ये दोनों हैंग आउट कर रहे थे तो डेविड निकोल से कहता है तो उमसे बहुत प्यार करता हूँ निकोल भी कहती है कि हमें कोई भी जुदा नहीं कर सकता डेविड निकोल को इन्वाइट कर रहा था ये चोलो मेरे घर पर एक पार्टी है पर निकोल कहती है ये मुझे घर जाने में लेट हो जाएगा उसके फादर वरी करेंगे और ये वो नहीं चाहते है निकोल फिर अपने घर तक तो आए पर उसने अपना माइंड चेंज कर दिया वो डारेकली डेविड के पार्टी में पहुच जाते है यहाँ पर वो नुटिस करती है कि मारगो को डेविड लेकर जा रहा है उसे ले जाकर उसके साथ इंटिमेट हो गया निकोल ये देखकर बहुत ही जादा हर्ट हो गयी वो घर आई उसने अपने फादर को बताया कि मैं बहुत ही सौरी हूँ मेरी वज़े से आपको इतनी सारी तकलिफ हुए अब डेविड और निकोल की बीच में सब कुछ खतम हो गया है तो फादर को भी अच्छा लगता है वो फिर निकोल के पास आये उसे कहता है कि ये जो दर तुम महसूस कर रही हो ये पास हो जाएगा इस दिन जब निकोल स्कूल में थी तो डेविड से कुछ भी बात नहीं करना चाहती थी डेविड उसे बात करने के लिए फोस करता है तो निकोल का फ्रेंड उसका नामे गैरी ये डेविड को रोक लेता है डेविड भी फिर वहाँ से चला गया इविनिंग में निकोल की फ्रेंड मारगो उसे मिलने के लिए आई पर निकोल उससे कुछ भी बात नहीं करना चाहती मारगो उससे पुछती है कि हुआ क्या निकोल ने जो दिखा वो इसके बारे में उसे बता देती है मारगो को बहुत भुरा लगता है वो उसे sorry कहती है कहती है कि मैं बहुती ड्रंग थी इसे वज़े सेसब हुआ वो मुझे फोर्स कर रहा था निकोल ने मार्गो को माफ नहीं किया मार्गो रोते-रोते ही घर चली कि डेविड भी निकोल के घर के बाहरी था तो घर जाते-जाते उसका वो पीछा करता है उसे रोक कर बोचता है कि तुमने निकोल से कहा क्या मार्गो कहती है कि उसे हमारे बारे में पता चल चुका है वो मार्गो को धम की देता है कहता है उसे तुम सही से समझा वरना मैं तुमें मार डालूँगा रात में डेविड फिर से निकोल के घर पर आया स्टीव ने डोर खोला तो उससे हो कहता है कि हम दोना में एक misunderstanding हुई है मुझे आप सबसे sorry कहना है स्टीव उसे अंदर नहीं आने देता डेविड निकोल से obsessed हो गया था तो अपने body पर daddo बनवाता है जिसमें लिका है कि वो सिर्फ निकोल का है हमेशा के लिए स्कूल में निकोल को उसका friend Gary protect करता है तो इससे डेविड को बहुत ही गुस्सा आया था स्कूल खत्म होने के बाद Gary जब घर पर जा रहा था तो डेविड उसके पीछे आया डेविड उसे गयता है मुझे हमेशा अलग-अलग foster home में रखा जाता था मैं वहाग की वॉल ब्रेक करकर वहाँ से हमेशा निकलता आया हो मुझे जो चाहिए होता है उसके बीच में जो भी आता है इसे मैं तोड देता हू Gary उससे डर गया और भागने की कुशिश करता है डेविड उसे पकड़ कर मार डालता है नेक सिन्मम देखते हैं कि स्टीव अपना काम खतम करकर जब पार्किंग में आया तो उसकी गाड़ी को डेविड ने तोट डाला था अब डेविड फाइलन्ट हो चुका है तो सब फैमिली को वान करने के लिए स्टीव उन्हें मैसेज करता है पर ये सब बाहर थे निकोल एक शौपिंग मॉल में थी जब वो वाश्रोम में आई तब ही डेविड उसके पास आ जाता है उसे कहता है कि हम दोनों में जो है ये बहुत यूनिक है सब लोग हमें जुदा करने की कोशिश कर रहे है ये में होने नहीं दे सकता ये कहे कर वहाँ से वो चला गया निकोल बहुत ही ज़ादा डर गई थी स्टीव बहुत ही वरीड था तो वो डेविड के घर में पहुचता है यहाँ पर वो नोटिस करता है कि डेविड के पास निकोल की कुछ चीज़े है इसमें निकोल की इनर वेर भी थे तो बहुत ही ज़ादा गुसा हो गया डेविड का सब घर वो तैस नैस करने लगता है थोड़ी देर में डेविड और उसके फ्रेंड घर पर आये उनके घर का हाल देखकर यह सब गुसा हो गये डेविड का एक फ्रेंड कहता है जिसने भी एक किया मैं उसे मार डालूँगा डेविड कहता है कि आज रात हम चलेंगे रात में निकोल की घर पर मारगो आती है वो गहती है कि गैरी की बॉड़ी उने मिली वो बहुत ही डर चुकी थी स्टीव को पता था कि डेविड कुछ ना कुछ तो करने ही वाला है तो इसी वाज़े से पुलिस को कॉल करकर वो ओन करने की कोशिश करता है पर उसे वो इगनोर कर देते हैं थोड़ी ही देर में डेविड अपने सब फ्रेंड के साथ इन्हें मारने के लिए घर पहुचा निकोल का डॉक था जिसकी लाश वो घर में फिक दे थे सब बहुत ही डर गए उन्हेंने पुलिस को कॉल करने की कोशिश की पर बहार से डेविड और उसके फ्रेंड ने सब टेलिफोन लाइन सकट कर दिये स्टीव स्मार्ट था तो उसने घर को बहुत ज़्यादा सीक्यूरिटी रखी है घर की ग्लासेश कोई जल्दी से तोड नहीं सकता सब डोर्स को भी सीक्यूरिटी लॉक थे तो निकोल कहती है कि डेविड के पास सीक्यूरिटी लॉक का कोड है स्टिव जल्दी से जाता है और इस डोर को अंदर से पैक कर लेता है इन्हें कोई स्पोर्ट ना कर सके इसलिए घर के लाइड भी इन्होंने बन कर दिये है मारगो निकोल और इसका ब्रदर ये सब बेडरूम में थे वहाँ पर कोई उपर जड़ कर आ रहा था तो निकोल उसे भी नीची गिरा देती है जो भी लोग घर में अंदर आने की कोशिश कर रहे थे स्टिव इन सब से नहीं पढ़ता है इनके घर से बहुत ही दूर एक सेकुरिटी पोस्ट है घर में अंदर आ था तो निकोल टॉच लेकर सिगनल दे रही थी वहाँ का पुलिस नुटिस करता है और देखने के लिए वहाँ पहुच आता है वो जब वहाँ पहुचा तो उसे हैंडल करने के लिए डेविड वहा आया वो समझ चुका था कि डेविड कुछ न कुछ तो गडबड कर रहा है अब यह पुलिस ओफिसर सब को अरेस्ट कर रहा था स्टीव भी बहार आया सब चीजों के बारे में इस पुलिस ओफिसर को बता रहा था तो भी अचानक से डेविड के फ्रेंड ने इस पुलिस ओफिसर को मार डाला डेविड और उसके फ्रेंड फ्रेंड फिस ट्यू पर गन लगाते हैं कहते हैं कि हमें घर में लेकर चलो लॉरा भी घर का डोर ओपन कर देती है निकोल को रेलाइस होता है कि गाड़ी में एक सेल फोन है जहाला से वो पुलिस को कॉल कर सकते है इस बेड juris से सिर्फ उसका ब्रदर निकल सकता है ब्रदर गाड़ी में पोहच्ट हो जाता है पर डेविड के फ्रेंड ने उसे नोटीस किया उसने गाड़ी पर फायर किया पर निकोल का प्रदर गाड़ी स्टार्ट करकर उसे कुचल लेता है उसने फिर पुलिस को कॉल किया यह जो सब कुछ हो रहा था तब डेविड ने स्टीव और लॉरा को बान दिया था डेविड का फ्रेंड है निकोल के घर में गुज गया वो के साथ जबरदस्ती इंटिमेट होने वाला था पर डेविड ने उसे मार डाला डेविड निकोल को कहता है कि तुम अब अपने फादर को गुडबाय कहो जब तुम सब चीजों को छोड़ दोगी तब हम एक साथ होंगे निकोल के फादर को मारने वाला था तब निकोल एक पुड़न स्टेक लेकर इससे उस पर वार कर देती है अब डेविड निकोल को हर्ट करने वाला था तब इस टीव उसे पकड़ता है और उपर से नीचे गिरा देता है इससे डेविड की डेथ हो गये इसके बाद पुलिस को बुलाय गया और सब कुछ ठीक हो गया निकोल को बहुत भारी पड़ा फाइनली स्टीव ने अपनी डॉटर को प्रोटेक किया इसी तरीके से इस मुवी की एंडिंग हो जाती है अगर आप को वीडियो चलगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा बहुत सारी मुवीज लेकर आत रहे तो तो प्लीज चैनल को स है अगर किया